शायद ही कोई ऐसा व्यक्ति होगा जो आज के समय में भागदौड़ भरी ज़िंदगी में न फंसा हो। हर कोई नौकरी की आपाधापी में लगा है। ऐसे में अगर इस व्यस्त लाइफ से थोड़ा सा समय अपने लिए निकालकर एक ट्रिप पर जाने को मिल जाए तो मन खुश हो जाएगा। अगर आप अपने दोस्तों के साथ कहीं घूमने जाने का सोच रहे हैं तो ट्रैकिंग कराइए। बर्फ़ से ढके पहाड़, ठंडी हवाएँ, लंबे लंबे पेड़ आपकी ज़िंदगी को कुछ दिन के लिए रिबूट कर सकते हैं। ट्रैकिंग उन लोगों के लिए भी बेहद सही विकल्प है, जिन्हें प्रकृति से काफ़ी प्यार है। अगर आप दोस्तों के साथ ट्रैकिंग के लिए जाना चाहते हैं तो कुछ जगहें इसके लिए सबसे बेस्ट हैं। गर्मी के मौसम में आप अगर इन जगहों पर ट्रैकिंग के लिए जाएँगे तो आपको काफ़ी आराम मिलेगा। तो चलिए देर न करते हुए आपको कुछ खूबसूरत ट्रैकिंग वाली जगहों के बारे में बताते हैं। खलिया टॉप उत्तराखंड। उत्तराखंड का ये ट्रैक इतना खूबसूरत है कि एक बार यहाँ जाकर तो आपका मन ही नहीं भरेगा। खलिया टॉप पर पहुँचने के लिए आपको 9 किलोमीटर का ट्रैक करना पड़ेगा। इस रास्ते के खूबसूरत नज़ारे आपका मन मोह लेंगे। यहाँ आपको कैंपिंग के लिए भी जगहें आसानी से मिल जाती हैं। नाग टिब्बा, उत्तराखंड। टिहरी गढ़वाल ज़िले में स्थित एक चोटी का नाम नाग टिब्बा है। यहाँ लोग अपने दोस्तों के साथ ट्रैकिंग पर जाना पसंद करते हैं। ये ट्रैक ज़्यादा लंबा नहीं है, ऐसे में इसे आप कुछ घंटों में पूरा कर सकते हैं। मानसून को छोड़कर आप कभी भी यहाँ घूमने जा सकते हैं। यहाँ जाने के लिए दो दिन का समय काफ़ी सही विकल्प है। Panchachuli base camp trek Uttarakhand. Pithoragarh ज़िले की दारमा घाटी में स्थित पंचाचूली बेस कैंप एक खूबसूरत जगह है। ये उत्तराखंड में सबसे ज़्यादा पसंद किया जाने वाला ट्रैक है। यहाँ आपको बेहद कम दामों में होम स्टे की सुविधा मिल जाती है। इस ट्रैक के रास्ते में आपको बर्फ़ से ढकी हुई पहाड़ियाँ देखने को मिलेंगी। हम्पटा पास ट्रैक हिमाचल। ये ट्रैक कुल 35 किलोमीटर का है। यहाँ ट्रैकिंग के दौरान आपको नाइट कैंपिंग का आनंद लेने का मौका मिलेगा। इसकी शुरुआत कुल्लू घाटी के गाँव हम्पटा से होकर लाहौल और स्पीति घाटी के चटरू पर खत्म होती है। यहाँ का नज़ारा काफ़ी खूबसूरत होता है, जिसे आप अपने कैमरे में कैद कर सकते हैं। यहाँ के रास्ते में आपको बर्फ़ के ढके पहाड़, फूलों के मैदान, साफ़ पानी की बहती धाराएँ और कई खूबसूरत नज़ारे देखने को मिलेंगे। राजमाची किला ट्रैक, महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में कई ऐसी जगहें हैं, जहाँ आप अपने दोस्तों के साथ ट्रैकिंग पर जा सकते हैं। इन जगहों में राजमाची किला ट्रैक एक अहम जगह है। ये लोनावला से 15 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। इस ट्रैक के दौरान आपको घाटी का खूबसूरत नज़ारा देखने को मिलेगा। इस रास्ते में कई घने जंगल भी हैं, जहाँ से गुजरने में आपको ज़्यादा समय नहीं लगेगा। ये कुल ट्रैक 14 किलोमीटर का है।